Hi friends, welcome to our channel. तो बहुत सारे meesho saree haul video मैंने आप सबके साथ शेयर कर रखे हैं, नहीं देखे आपने उन वीडियो को तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आई बटन पे भी मिल जाएगा। और थंबनेल देख के आप सब जान ही गए हैं कि आज का वीडियो होने वाला है after wash review. तो ये साड़ियाँ मैंने मीशो से परचेज़ की थी, कॉटन की ये साड़ियाँ हैं जिनका after wash review आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस में ये साड़ियाँ मैंने मीशो से परचेज़ की थी। तो मैं आपको स्क्रीन पे इनके प्राइसेस भी दिखाती जाऊंगी कि किस प्राइस रेंज में ये साड़ियाँ मैंने मीशो से परचेज़ की थी। और अगर आप भी चाहते हैं अपने फर्स्ट ऑर्डर पे अप टू 30% ऑफ, तो आप डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं मेरा referral code जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और हम स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। Now let's get started. तो ये बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल रेंज की साड़ियाँ हैं, कॉटन की साड़ियाँ हैं। ये जो ब्लू कलर की साड़ी मैं आपको दिखा रही हूँ ये मुलमुल कॉटन की साड़ी है। साड़ी पहनने पे काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल थी, बहुत ही ज़्यादा एलिगेंट सी लगती हैं ऐसी साड़ियाँ जब आप इनको अपने वर्क प्लेस पे वियर करते हैं। अगर आप इनको ऑफिस के लिए या डे टाइम के किसी फंक्शन के लिए वियर करते हैं तो ये साड़ी काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल भी है और एलिगेंट सा लुक भी देती है। इस साड़ी के साथ आपको इसका ब्लाउज़ पीस भी मिल जाता है। और ये जो नेक्स्ट साड़ी मैं आपको दिखा रही हूँ ये ब्लू और रेड के कॉम्बिनेशन की चेक्सी साड़ी है। काफ़ी अलग सा इसका ब्लाउज़ पीस रिसीव हुआ था और जो कि साड़ी को पहनने के बाद काफ़ी डिफरेंट सा लुक देता है। और अब ये थर्ड साड़ी जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये मरून और डार्क ग्रीन के कॉम्बिनेशन की साड़ी है। इसके साथ आपको प्लेन मरून कलर का ब्लाउज़ मिलता है। अब इन सभी साड़ियों को मैं वाटर में डिप करने जा रही हूँ। तो मैंने वाटर में लिक्विड सोल्यूशन ले लिया है जिससे मैं अपने क्लोथ्स को वॉश करती हूँ। तो मैंने इस लिक्विड सोल्यूशन को वाटर के साथ डाइल्यूट कर लिया है प्रॉपरली। उसके बाद मैं एक एक करके इन साड़ियों को इसमें अच्छी तरह से वॉश करने जा रही हूँ। तो अब देखते हैं क्या वॉश करने के बाद इन साड़ियों की लेंथ पे कोई असर पड़ता है या नहीं पड़ता है, या इनके कलर जो है वो एज it is रहने वाला है या उड़ जाने वाला है। तो अब मैं आपको दिखा रही हूँ कि किस तरह से मैं इन साड़ियों को वॉश कर रही हूँ।
और थोड़ा सा मुझे लगा कि जो ब्लू कलर की साड़ी है ये क्योंकि डार्क कलर है तो हो सकता है इसका कलर चला जाए। और जब मैं इसको वॉश करी थी तो सबसे ज़्यादा कलर इसी साड़ी ने छोड़ा था।
आप बकेट का वाटर देख रहे होंगे तो आपको ब्लू कलर का ही वाटर दिख रहा होगा। फिर उसके बाद मैंने इन सभी साड़ियों को प्लेन वाटर से भी रिंस कर लिया था और उसके
बाद मैंने प्रॉपरली इन साड़ियों को सूखने के लिए रख दिया था। लेकिन वॉश करने के बाद और प्रेस करने के बाद
कलर, लेंथ और इनकी चमक में कोई भी अंतर नहीं आया है। आप वीडियो में देख ही रहे होंगे। ये बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल रेंज की कॉटन की साड़ियाँ हैं। अगर आपने भी अपनी विश लिस्ट में इन साड़ियों को ऐड कर रखा है और आप इनको परचेस करना चाहते हैं तो आप डेफिनेटली इनको परचेस कर सकते हैं। अकॉर्डिंग टू the price इन साड़ियों के कपड़ों की क्वालिटी भी अच्छी है। आप डेफिनेटली इनको ले सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल रेंज में आपको रिसीव हो जाती हैं।
तो आज मैंने आप सबके साथ शेयर किया है meesho saree after wash review। अगर आपको इस तरह के और भी वीडियो देखने हैं तो आप मुझे डेफिनेटली comment section में कमेंट कर सकते हैं और मुझे बता सकते हैं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा भी यूज़फुल लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को लाइक करना मत भूलना और हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।